Welcome to Lucky Sir channel, this is Neha Khurana. So guys, आज मैं आपसे डिस्कस करूंगी Maths pedagogy के बीस मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये है part three, M P TET varg three, C TET, REET, S TET, जहां भी आपको Maths pedagogy के क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं तो ये वीडियो बहुत बहुत हेल्पफुल रहेगा आप सबके लिए। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर अपने आंसर ज़रूर बताइएगा कि आप एक एक क्वेश्चन के बारे में क्या क्या सोचते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिएगा। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं और लास्ट में लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर करके जाइएगा। स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है इकतालीस, गणित की सभी शाखाओं में प्राचीनतम कौन सी है? रेखा गणित, अंक गणित, सांख्यिकी या बीज गणित? बताइए अपना right option, A, B, C या डी। सबसे प्राचीन शाखा कौन सी है गणित की? तो राइट ऑप्शन है सी, सांख्यिकी जो है ये गणित की सबसे जो है प्राचीन शाखा है, तो सी is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं बयालीस की तरफ। रेखा गणित में प्रायोगिक स्तर पर प्रयुक्त होने वाली शिक्षण विधि कौन सी है? आगमन विधि, निगमन विधि, प्रदर्शन विधि या सभी? बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर कि अगर प्रयोग अगर करना है रेखा गणित का तो कौन सी विधि जो है सबसे बेहतर रहेगी। तो राइट ऑप्शन is C, प्रदर्शन विधि। ओके, तो सी ऑप्शन is correct. अगर हमने प्रायोगिक स्तर पर रेखा गणित को प्रदर्शित करना है तो प्रदर्शन विधि जो है बहुत बढ़िया रहेगी। तैंतालीस क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। एक अच्छी मूल्यांकन विधि वह है जिसमें देखा जाए बालक के व्यवहार में परिवर्तन करने की विधि, शिक्षण हेतु अपनाई गई विधि, पाठ्य पुस्तक से सॉरी पाठ्य वस्तु से संबंधित विधि या उपयुक्त सभी। बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर कि क्या हो सकता है अच्छी मूल्यांकन विधि में, क्या आप देखेंगे। तो बालक के व्यवहार में परिवर्तन करने की विधि जो है सबसे बढ़िया रहेगी। अगर हम एक बच्चे का मूल्यांकन कर रहे हैं तो उसके व्यवहार में कितना कहाँ तक परिवर्तन हुआ है तो वही हमारे मूल्यांकन विधि में देखा जाएगा। तो A option is correct. Next question है हमारा, अनुप्रयोग संबंधी प्राप्य उद्देश्य की प्राप्ति होती है जब छात्र संबंधित प्रत्ययों में भिन्नता बताता है, गणितीय अवधारणा की व्याख्या कर सकता है, समस्या हल करने की उपयुक्त विधि चुनता है या उपयुक्त सभी। बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर।
तो राइट ऑप्शन is समस्या हल करने की जब उपयुक्त विधि चुनता है, तो जब वो है कि हम जो प्रयोग कर रहे हैं, ठीक है, और उसके हमने उद्देश्य को प्राप्त करना है। अब जब हमने उद्देश्य को प्राप्त करना है तो जो समस्या उसके सामने उत्पन्न होगी तो उसको हल करने की सबसे पहले वो उपयुक्त विधि ही तो चुनेगा ना, तभी वो उसको वो जो उसने उद्देश्य को प्राप्त करना है तो वो प्राप्त कर सकेगा। ठीक है, तो C option is correct. Question को ध्यान से पढ़िए, ठीक है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाती है कभी कभी, लेकिन क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए और ऑप्शन को मैं कहूँगी कि दो बार तो ज़रूर पढ़िए, तभी आपको जो है डाउट नहीं रहेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, शिक्षण प्रक्रिया का अंतिम सोपान है मूल्यांकन, उद्देश्य, अधिगम या उपयुक्त सभी। बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर। तो ए ऑप्शन is correct. शिक्षण प्रक्रिया का जो अंतिम बिल्कुल लास्ट सोपान है वो मूल्यांकन है। लास्ट में हम बच्चे का मूल्यांकन ही करते हैं, तो ए ऑप्शन is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं छियालीस क्वेश्चन की ओर। पाठ योजना का भाग नहीं होते हैं, ध्यान से पढ़िएगा, नहीं होते हैं। प्राप्य उद्देश्य, पाठ प्रस्तुति योजना, शिक्षा का उद्देश्य या उपयुक्त सभी। बताइए, पहले तो वो देखिए जो पाठ योजना का भाग होते हैं, जो होते हैं पहले उनको देखिए, फिर जो नहीं होते हैं फिर बताइए। तो जो राइट ऑप्शन है वो है सी, शिक्षा के उद्देश्य। पाठ योजना के अंतर्गत हमें सारे के सारे शिक्षा के उद्देश्य जितने भी हैं वो पूर्ण नहीं हो सकते हैं। बाकी इसमें प्राप्य उद्देश्य भी होते हैं जिन उद्देश्यों को हमने प्राप्त करना होता है, और पाठ प्रस्तुति योजना जब प्रस्तुत करना होता है हमने पाठ को, तो उसके लिए हम योजना भी बनाते हैं। शिक्षा के सारे उद्देश्य हम पूरे नहीं कर सकते हैं पाठ योजना में, तो इसमें सी ऑप्शन is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। गणित के मानसिक सिद्धांत के जन्मदाता हैं Plato, Aryabhata, Newton, C V Raman. Most important question, काफी बार पूछा गया है अदर टेट में, तो प्लीज बताइए कमेंट सेक्शन में इसका आंसर सही सही। तो A option is correct, Plato. Plato हैं जो मानसिक सिद्धांत की क्या है, ये जन्मदाता है। ए ऑप्शन is correct. आगे बढ़ते हैं। खोज विधि का प्रतिपादन किसने किया था? प्रोफेसर आर्मस्ट्रांग ने, किलपैट्रिक ने, ड्यूवी ने या स्किनर ने? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार पूछा गया है ये भी अदर टेट्स में, तो बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर। तो खोज विधि का प्रतिपादन किया था गाइस प्रोफेसर आर्मस्ट्रांग ने, ठीक है, ए ऑप्शन is correct.
गाइज, मेरा खुद का भी चैनल है स्टडी विद नेहा, प्लीज़ मुझे भी सपोर्ट कीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो विजिट कीजिए। वहाँ पर मैं आपको सी डी पी के बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रही हूँ। कल मैंने आपको सी डी पी के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाए, परसों मैंने मैथ पेडागोगी वहाँ पर आपको करवाई। अब मैं आपको आज आज जब आप विजिट करेंगे तो आपको एन सी एफ के बारे में बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बताऊंगी जो कि सिर्फ और सिर्फ ईवीएस पे बेस हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन उसमें से पूछा जाता है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी पूरा पूरा सपोर्ट कीजिए और Lucky sir के तो चैनल को आप कर ही रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। निगमन विधि का उपयोग है मानसिक क्षमता बढ़ाना, वैज्ञानिक दृष्टिकोण विकसित करना, सूत्र की स्थापना करना या सूत्र का प्रयोग करना। फर्स्ट जो हमारा पार्ट था वो प्लीज जरूर देखिए, उसमें मैंने आपको आगमन और निगमन की बहुत इंपॉर्टेंट ट्रिक बताई है फर्स्ट क्वेश्चन में ही I think, तो उसको आप ज़रूर देखिए। तो मैं कहती हूँ आपका क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा, कभी भी आगमन निगमन को लेकर। तो प्लीज़ बताइए कमेंट सेक्शन में इसका आंसर। जिन्होंने फर्स्ट पार्ट देखा है उन्होंने तो अब तक बता भी दिया होगा। तो राइट ऑप्शन is D, सूत्र का प्रयोग करना। निगमन विधि में जो है सूत्र का प्रयोग किया जाता है। निगमन विधि में जो अब नए व्यूवर्स हैं मैं उनके लिए बता रही हूँ, निगमन विधि में हम पहले नियम बताते हैं फिर हम उदाहरणों की तरफ जाते हैं, ठीक है। निगमन, नी मतलब नियम, और जो आगमन विधि होगा इसका उल्टा हो गया। आ में पहले उदाहरण आते हैं, उदाहरण से हम कहाँ जाते हैं, नियमों की तरफ जाते हैं। तो सूत्र का प्रयोग किसमें किया जाता है, निगमन विधि में। तो D option is correct. Fifty question की ओर बढ़ते हैं, ये भी मैं आपको बता चुकी हूँ। सामान्य से विशिष्ट की ओर शिक्षण सूत्र पर आधारित विधि कौन सी है? सामान्य से विशिष्ट, आगमन विधि, निगमन विधि, आगमन निगमन विधि या विश्लेषण विधि। बताइए करेक्ट ऑप्शन कमेंट सेक्शन में। तो जो राइट ऑप्शन है वो है नी, निगमन विधि, जिसमें आपको सामान्य से विशिष्ट की ओर बढ़ते हैं। इसकी भी मैंने आपको ट्रिक बताई थी कि सामान्य जो होते हैं वो नियम होते हैं और विशिष्ट क्या होते हैं, उदाहरण होते हैं, ठीक है। आगमन में क्या होता है, आगमन में मैं आपको पहले विशिष्ट जो है उदाहरण मिलेंगे और सामान्य जो होंगे नियम मिलेंगे, ठीक है। तो ये एक मैंने ट्रिक बताई थी। तो एक भी ट्रिक अगर आपको याद है ना, कि मैं कहूँगी निगमन विधि की याद करिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इससे आपको आसानी से याद हो जाएगा कि निगमन विधि निगमन विधि में पहले आपको नियम बताए जाते हैं, फिर उसके बाद आपको उदाहरण बताए जाते हैं। तो जो नियम होते हैं वो हमेशा ही सामान्य होते हैं और जो उदाहरण होते हैं वो विशिष्ट होते हैं। ओके, हम जब भी कक्षा में बच्चों को पढ़ाते हैं तो हम उन्हें ऐसे ही कोई एग्जाम्पल उठा के नहीं दे सकते, हम उनको एक विशिष्ट उदाहरण देते हैं जिससे बच्चा जो है अपना कंसेप्ट क्लियर कर सके। होप है आपको समझ आ गया होगा, नए व्यूअर के लिए था। चलिए आगे बढ़ते हैं।
गणित सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है, यह कथन किसने कहा? बेकन ने, हॉगबैन ने, लॉक ने या डटन ने? बताइए कमेंट सेक्शन में अपना राइट आंसर। सभ्यता और संस्कृति का दर्पण किसने कहा है गणित को? तो राइट ऑप्शन है हमारा बी, हॉगबैन ने कहा है कि गणित जो है वो सभ्यता और संस्कृति का दर्पण है। तो बी ऑप्शन is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राथमिक स्तर पर गणित का क्या महत्व है? बावन क्वेश्चन, सांस्कृतिक, सामाजिक, धार्मिक या मानसिक? बताइए। प्राथमिक स्तर पर अगर हम गणित पढ़ा रहे हैं बच्चों को तो उसका क्या महत्व है बच्चे के लिए, कमेंट सेक्शन में बताइए। तो जो राइट ऑप्शन है वो है डी, मानसिक। जो इससे क्या महत्व है कि मानसिक स्तर जो है उनका बढ़िया होगा बच्चे का प्राथमिक स्तर पर, तो डी ऑप्शन is correct. चलिए आगे बढ़ते हैं तिरेपन क्वेश्चन की ओर। उपलब्धि परीक्षण व नैदानिक परीक्षण में क्या अंतर है? दोनों में बहुत अंतर है। क्या अंतर है वो हमें बताना है। जो इसकी डिटेल है वो मैं आपको अपने चैनल पर करवाऊंगी या Lucky sir को मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि दो लेक्चर इसमें मैं वीडियो में आपके बारे में जो है परीक्षण के बारे में मैं आपको ज़रूर बताऊं, क्योंकि काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसमें से बनते हैं और विधियों पे भी बनते हैं। तो उद्देश्य का, प्रकृति का, कठिनाई स्तर का या कोई नहीं, बताइए। उपलब्धि परीक्षण और नैदानिक परीक्षण में जो मेन अंतर है वो किस चीज का है? तो राइट ऑप्शन है ए, उद्देश्य दोनों के अलग अलग होते हैं। डिटेल में अगर बताने लगी तो वीडियो बहुत बड़ी हो जाएगी। तो उद्देश्य जो है उपलब्धि परीक्षण के और नैदानिक परीक्षण के दोनों के ही अलग अलग होते हैं। तो राइट ऑप्शन is a. चलिए आगे बढ़ते हैं। मनुष्य की जीवन की गतिविधियों में गणित का सर्वाधिक उपयोग होता है, वह है सांस्कृतिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक और आर्थिक या आर्थिक। बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर, ए, बी, सी या डी। तो जो गाइस राइट ऑप्शन है वो है हमारा सी, सामाजिक और आर्थिक जो है इसमें जो है जितनी भी हमारे जीवन की गतिविधियां होती हैं उसमें गणित का बहुत बहुत महत्व है, चाहे वो सामाजिक हो और, और आर्थिक तो है ही है। तो C option is correct. Fifty five question की ओर बढ़ते हैं। कौन सा कार्य अध्यापक से संबंधित नहीं है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है लेकिन इजी बहुत है। योजना, मार्गदर्शन, शिक्षण या बजट बनाना। सबसे पहले वो देखिए कि जो अध्यापक से संबंधित कार्य हैं, जो नहीं है वो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। तो जो राइट ऑप्शन है वो है डी, बजट बनाना। ये जो काम है ये जो काम है हमारी सरकार का है, ना कि अध्यापक का है। तो डी ऑप्शन इसमें करेक्ट है, बाकी जो काम है वो अध्यापक के लिए है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक प्रभावशाली शिक्षण सामग्री है अप्रक्षेपित, प्रत्यक्ष अनुभव, प्रक्षेपित या इनमें से कोई नहीं। ये आपको तीन बताई गई हैं, इनमें से सबसे प्रभावशाली आपको कौन सी लग रही है? वैसे और ऑप्शन हो तो हम उनको पहले देंगे कि जो ज़्यादा प्रभावशाली होगी, लेकिन आपको इनमें से तीन में से बतानी है, प्रभावशाली तो बहुत सारी हैं, तो बताइए। राइट ऑप्शन is B. हम प्रत्यक्ष अनुभव को पहले प्रायोरिटी देंगे क्योंकि हमने जो है अपने जो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं हमने इनके अकॉर्डिंग आंसर देना है। तो जो सबसे प्रभावशाली शिक्षण सामग्री होगी वो हमारे प्रत्यक्ष अनुभव पे, जो हम देख रहे हैं, अप्रत्यक्ष नहीं, जिनको हम देख रहे हैं और उनसे हम अनुभव ले रहे हैं, तो वही हमारी सबसे बढ़िया शिक्षण सामग्री होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। वस्तुनिष्ठ परीक्षण की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता है विश्वसनीयता, वैधता, वस्तुनिष्ठता या उपयुक्त सभी। बताइए कमेंट सेक्शन में अपना आंसर। तो जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, विश्वसनीयता होनी चाहिए, वैधता होनी चाहिए, वस्तुनिष्ठता होनी चाहिए। तो सभी के सभी जो है आंसर करेक्ट है, ऑप्शन करेक्ट है, तो डी is correct. Guys फिर से मैं आपको कहूंगी कि स्टडी विद नेहा को भी पूरा पूरा सपोर्ट कीजिए। आज आपको एन सी एफ वहाँ पे पढ़ाया जाएगा। जो E V S पेपर वन की तैयारी कर रहे हैं, पेपर वन में ई वी एस जो है मेन हमारा सब्जेक्ट है, तो एन सी एफ जो है बिल्कुल इंपॉर्टेंट, मैं आपको उसमें पॉइंट बताऊंगी जो डायरेक्ट क्वेश्चन उसमें से बनते हैं। तो ई वी एस pedagogy के भी बहुत इंपॉर्टेंट मैं आपको फैक्ट बताऊंगी, वो आगे आने वाली वीडियो में। बाकी चैनल पर जरूर विजिट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित सभी विज्ञानों का द्वार व कुंजी है, यह शब्द किसने कहे? रोजर बेकर ने, हैमिल्टन ने, प्लेटो ने या ब्रेंडन रसेल ने? बहुत प्रख्यात कह सकती हूँ कि ये जो है हमारी डेफिनेशन है, काफ़ी बार जब हम क्विज करते हैं उसमें भी बताया जाता है और वैसे भी हमें याद रहता है, बी एड डी एड में भी काफ़ी आता है ये। तो बताइए कमेंट सेक्शन में <clears throat> किसने कहा है कि सभी विज्ञानों का द्वार और कुंजी है जो गणित है? तो जो राइट ऑप्शन है वो है रोजर बेकर ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा गया है अन्य टेट में, तो ध्यान रखिएगा। उनसठ क्वेश्चन हमारा, गणित के अध्ययन से एक बच्चे में किस गुण का विकास होता है? आत्मविश्वास का, तार्किक सोच का, विश्लेषिक सोच का या इनमें से सभी? आप गणित का अध्ययन करवा रहे हैं तो सबसे ज्यादा इन तीनों में से किसका विकास होगा? बताइए कमेंट सेक्शन में। तो जो मैं आपको बता दूं कि इनमें से किसी का भी नहीं होगा, किसी का भी। एक बच्चे में आत्मविश्वास हम किस तरह उत्पन्न कर सकेंगे जब तक वो अभ्यास अगर यहाँ पर नहीं आएगा ऑप्शन में, आत्मविश्वास और अभ्यास के द्वारा तो नहीं हो सकता। तार्किक सोच, हम अध्ययन तो कर रहे हैं, हमने ये गुण नहीं है, ये हमारा गुण कुछ नहीं है, ये हमारी प्रकृति है, ठीक है, तो किसी का भी नहीं होगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। प्राथमिक स्तर पर गणित का महत्व है सांस्कृतिक, लास्ट क्वेश्चन है ये हमारा, सांस्कृतिक, मानसिक, व्यवहारिक या आध्यात्मिक, बताइए प्राथमिक स्तर पर। राइट ऑप्शन तो व्यवहारिक है प्राथमिक स्तर पर, मानसिक भी हो सकता है क्योंकि हमने हमें मानसिक पढ़ा है, व्यवहारिक भी हो सकता है। ओके, तो उसमें कंफ्यूजन रहती है, तो दोनों ही मैंने आपको करवा दिए हैं, तो मानसिक भी कह सकते हैं और व्यवहारिक भी कह सकते हैं। ओके, तो सी ऑप्शन is correct. तो गाइज ये था मेरा आज का पार्ट थ्री। कैसा लगा कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। मैं आपको ये कहना चाहूँगी कि कमेंट में ज़रूर बता के जाइएगा कि आपको क्लास कैसे लगी है, तभी मुझे नोटि जो है मोटिवेशन मिलेगा, तभी मैं वीडियोस बना पाऊँगी, क्योंकि मोटिवेशन की आज बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो गई है हर किसी को, तो मुझे भी है और Lucky sir को भी है। तो प्लीज़ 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 इस चैनल को सपोर्ट कीजिए और मेरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिए, स्टडी विद नेहा। अब आप क्या करेंगे, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, साथ में जो बेल आइकन है उसको हिट ज़रूर कीजिएगा और ऑल पर ज़रूर क्लिक कीजिए, तभी आपको इस चैनल की सारी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलेगी। मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में। Till then thank you so much for watching guys, bye bye guys and take care.